हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अमर, तो welcome to my channel film news and reviews. आज मैं इस वीडियो में आप लोगों के साथ हाय नाना फिल्म के बारे में बात करूंगा। ये जो फिल्म है ये एक्चुअली तेलुगु में रिलीज हुआ है, उसके हिंदी में भी डब किया गया और और सारे लैंग्वेज में डब हुआ है। तो पहले मैं आप लोगों को इस मूवी का स्टोरी बताता हूँ। nani एक फोटोग्राफर है और उनकी एक छः साल की बेटी है, तो उनकी माँ नहीं है, तो उनकी जो बेटी है वो हमेशा जानना चाहती है अपने माँ के बारे में, लेकिन जो नाना nani है वो कहीं किसी कभी भी उनकी वाइफ के बारे में बताता नहीं अपने बेटी को। तो एक दिन उसकी बेटी ये उसके पापा से प्रॉमिस लेता है कि जे अगर वो क्लास में फर्स्ट आती है तो उनकी माँ के बारे में वो बताएगा, लेकिन क्लास वो क्लास में फर्स्ट आती है लेकिन वो अपने माँ के बारे में बताता नहीं। तो एक दिन सुबह उठ के nani देखती है तो उनकी बेटी घर पे नहीं है, तो वो चार सारों जगह चारों जगह ढूंढते हैं लेकिन उनको बेटी को मिलता नहीं। तो एक उसके पास फोन आता है और वो उसके पास जाता है कि वो वहाँ पे देखता है कि mrunal thakur है। तो mrunal thakur उसकी बेटी के साथ है, उन्होंने अपने उस माने nani की बेटी को बचाया। तो अब nani की बेटी उनको फोर्स करता है उनकी माँ के बारे में बताने के लिए। अब nani उनकी माँ के बारे में बताता है, मतलब अपने वाइफ के बारे में बताता है, और क्या बताता है ये देखने के लिए आप लोगों को ये मूवी देखना पड़ेगा। देखिए ये इसका डायरेक्टर है डेब्यूटेंट डायरेक्टर सौरभ, उन्होंने कोशिश किया है एक रोमांटिक एंगल के साथ साथ माँ और बेटे बेटी का सॉरी बाप और बेटी का प्यार दिखाने का। उन्होंने शायद इस जगह पे कामयाब भी हो गए, दोनों दोनों में काफी बैलेंस भी किया है, ये तो अच्छी बात है। इस फिल्म में अगर अच्छा की बात करूँ, इस फिल्म में काफी इमोशनल सीन है नो डाउट, खास करके सेकेंड हाफ में काफी इमोशनल सीन है। एक्टिंग की बात करूँ तो आपका nani ने काफी अच्छी एक्टिंग किया है। mrunal thakur के बारे में मुझे ये कहना है कि उनकी एक्टिंग और भी इमोशनल सीन में और भी अच्छा होना चाहिए था, तो ये इमोशनल सीन और भी स्पार्क करता, खास करके आपका nani के साथ और वो जो बच्ची के साथ है, इन दोनों के साथ के जो इमोशनल सीन है उन्होंने मुझे नहीं लगा कि उतना आप कह सकते रिलायबल कर पाई है, और भी अच्छा होता तो बेहतर होता। तीसरा इस फिल्म का बीजीएम, बीजीएम काफी अच्छा है नो डाउट। इस फिल्म में एक रोमांटिक एंगल भी है, उसके साथ साथ बाप बेटे का बेटी का प्यार भी दिखाया गया, तो दोनों जगह पे ये म्यूजिक काफी अच्छा है, खास करके बीजीएम काफी अच्छा है। बुरा क्या है, मुझे कुछ जो चीज अच्छा नहीं लगा क्या है ना, इस फिल्म का जो स्टोरी है इसमें कुछ आप कह सकते हो स्पार्क नहीं है, कोई ज्यादा कोई ट्विस्ट एंड टर्न नहीं है। खास करके सिर्फ इंटरवल की ब्लॉकिंग, जो पहले इंटरवल के पहले जो ब्लॉक है उसमें और इंटरवल के बाद का जो ब्लॉक है उस जगह काफी इंटरेस्टिंग है नो डाउट, लेकिन बाकी जो स्टोरी है वो काफी फ्लैट है। खास करके फर्स्ट हाफ में तो सिर्फ एक नॉर्मल एक रोमांटिक हो गया है, कुछ भी ट्विस्ट एंड टर्न बिल्कुल फर्स्ट हाफ में एकदम से नहीं है। इस प्रकार के कई स्टोरी हम लोगों ने देख लिया है ऑलरेडी। और सेकेंड हाफ में काफी इमोशनल है, लेकिन क्या है ना कि इमोशनल सीन लोग काफी लेंदी है और काफी स्लो है, इसलिए आप लोग जो और ऊपर से उसका जो डायलॉग है वो काफ़ी अच्छा नहीं है, तो इसलिए इमोशनल सीन में उतना ज़्यादा एंगेजिंग होना मुश्किल हो जाता है। सेकेंड हाफ काफ़ी अच्छा है फर्स्ट हाफ से, लेकिन फिर भी उतने एंगेजिंग नहीं होता। ये इस फिल्म का सबसे बड़ी ड्रॉबैक है। इस फिल्म में ज़्यादा ट्विस्ट एंड टर्न होता तो ये फिल्म शायद चल जाता और भी अच्छा लगता, लेकिन क्या है, जैसे मैंने कहा, इस फिल्म में ज़्यादा ट्विस्ट एंड टर्न बिल्कुल नहीं है। ये इस फिल्म का सबसे बड़ी ड्रॉबैक है। और ये जो ये जो फिल्म, ये जो स्टोरी है, एक्चुअली ये स्टोरी में दोनों चीज़ में बैलेंस करने की कोशिश किया डायरेक्टर ने, आपका एक तरफ रोमांटिक एंगल, एक तरफ बाप बेटी का प्यार, और इन दोनों में सक्सेस हो गया है। लेकिन फिर भी एक्चुअली इस फिल्म में जो ट्विस्ट एंड टर्न नहीं है, इसलिए ये आखिर में कंक्लूजन में ये फिल्म उस लेवल तक जाता नहीं जिस लेवल पर जाना चाहिए था। एक्चुअली एक एवरेज फिल्म बन के रह जाता है। और इस फिल्म का जो आपका एंडिंग है वो काफ़ी थोड़ा सा डिफरेंट दिखाने की कोशिश किया और डिफरेंट हुआ भी, लेकिन क्या है कि जैसे मैंने कहा थ्रू आउट द फिल्म आप सिर्फ वन टाइम वॉचेबल फिल्म रहकर बल्कि रहेगा, तो इसीलिए इस फिल्म को मैं पाँच में से 2.5 स्टार देना चाहूँगा। अगर आप लोगों ने हाय नाना फिल्म देखा है तो आप लोग मुझे comment में बताइए आप लोगों को ये फिल्म कैसा लगा। अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, comment कीजिए, शेयर कीजिए और नए नए अपडेट के मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।